मुंबई के गिरगांव चौपाटी में चल रहे MAKE IN INDIA का जो वीक चल रहा था, उस दौरान यहाँ पर एक बड़ा हादसा हो गया। जी हाँ, रविवार शाम सांस्कृतिक समारोह महाराष्ट्र रजनी का आगाज होने के कुछ देर बाद ही मंच पर आग लग गई। इस भीषण आग में पूरा पंडाल जलकर खाक हो गया। कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, आमिर खान, अमिताभ बच्चन, कैटरीना कैफ समेत कई वीवीआईपी मौजूद थे। सीएम ने कहा कि सभी लोग सुरक्षित हैं। इस हादसे में किसी के घायल होने की कोई खबर फिलहाल नहीं आई है। करीब एक घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। शाम तकरीबन सात बजे जब आग लगी तब स्टेज पर लावणी डांस चल रहा था। आग पर काबू पाने के बाद मुख्यमंत्री फडणवीस ने कहा, आग पर काबू पा लिया गया है, सभी लोग सुरक्षित है, किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पूरी तैयारी की गई है, जिस कारण बगैर किसी भगदड़ के सभी को सुरक्षित निकाल लिया गया। आग कैसे लगी और फायर सेफ्टी और सिक्योरिटी चेक को लेकर जांच के आदेश अब फडणवीस ने दे दिए हैं। खास बात यह भी है कि कार्यक्रम के दौरान कई वीवीआईपी लोग स्टेज के निकट ही मौजूद थे। जब आग लगी उससे ठीक पहले अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी और प्रसून जोशी ने भी मंच पर अपनी प्रस्तुति पेश की थी। सांस्कृतिक समारोह शुरू होने से पहले शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने कार्यक्रम को संबोधित किया था। सीएम ने कहा कि कार्यक्रम से पहले सभी को फायर एग्जिट से लेकर तमाम रास्तों को लेकर ब्रीफ कर दिया गया था। पीएम मोदी ने भी फोन पर मुख्यमंत्री से बात कर हालात का जायजा लिया है और ये भी साफ कर दिया है फडणवीस ने कि सब सुरक्षित है, किसी भी तरह की कोई भी नुकसान नहीं हुआ है। हालांकि जो वहां का मंच था वो जलकर खाक हो गया, लेकिन किसी के हताहत होने की कोई भी खबर नहीं है। जी हां, MAKE IN INDIA के स्टेज पर यह भीषण आग लगी। साठ मिनट तक ये आग जलकर पूरे स्टेज को खाक कर गई। जिस वक्त ये भीषण आग लगी उससे कुछ ही देर पहले यहाँ पर बहुत से वीवीआईपी मौजूद थे। साथ ही साथ आग लगने से ठीक पहले अमिताभ बच्चन और प्रसून जोशी ने भी मंच पर अपनी प्रस्तुति पेश की थी और उसी के कुछ देर बाद मंच पर आग लग गई। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि किसी के हताहत होने की कोई भी खबर नहीं है। तो वही अब जांच के भी आदेश दे दिए गए हैं। आखिर कैसे आग लगी और क्या कुछ इसके पीछे की बात रही।